हेलो दोस्तों, जैहन, आज मैं आपको एक लूबाट सूले लगवानी में क्या-क्या खर्चा लगेगा, कितने उफकारण के बारे में, और सही उफकारण की प्राइस, लगभग मैं आपको आजके डेट में लबग प्राइस और टूटल खर्चा आपको बताने जा रहा हूं, और इस सारा खार्चा आपका अंडर 50,000 के अंडर में रहेगा तो आपका बज़ेट अगर 50,000 रुपे है तो आप एक कंप्लीट सूलर सिस्टम लगा सकते हैं और आप ग्रेड भी हो सकते हैं आप मात 50,000 रुपे खर्च करके अपने घर के कंप्लीट सूलर में कंप्लेट कर सकते हैं और अपने घर की सारे जिफ्ति एक्विपमेंट हैं पूरे आप सूलर पर स्विच कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं तो एक किलो बाट एक किलो बाट शूलर लगवाने का खर्चा तो आपको एक किलो बाट शूलर लगवाने में सबसे पहले आपको खरीदना होगा शूलर पैनल और आपको आज की लेटेस्ट टेक्नलोजी के अनुसार आपको खरीदना है मोनो पर्क वाइफेसियल का 420 वाट का कम से कम आपको 420 वाट का पैनल खरीदना है जिसकी प्राइस आज लगवाग 17,000 रुपे है तो मैं आपको एक ब्रीफ छोटी सी जनकाई दे देता हूं सूलर पैनल मोनो पर्क वाइफेसियल 420 वाट का जो मैं यूज करता हूं मैं अपना बताने जा रहा हूं मैं किसी कमपनी का प्रचार नहीं कर रहा हूं आप किसी कमपनी का ले सकते हैं मैं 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 जो अपने घर पर यूज किया हूं लगवाया हूं वो मैंने नेक्स कमपनी का 420 वाट का वाइफेसियल पैनल लगवाया है जो मुझे लगवाग 17 या 18,000 पढ़ा था तो मैं एक ठेगर लेके चलता हूं कि 17,000 रुपे का हो गया आपका सूलर पैनल इसके बाद दू चार्ज कंट्रोलर और शूलर चार्ज कंट्रोलर में MPPT शूलर चार्ज कंट्रोलर आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं जो लगवाग 12 बूल्ट और 24 बूल्ट 50 MP वाला चार्ज कंट्रोलर लेना है जिसकी कीमत आज लगवाग मार्केट में 5000 रुपे के सम्थिंग है और इसके बाद आपको तीसरे नमबर पर लेना है 150 EH या C+, इससे कमनी लेना है 150 C+, ट्योल ट्यूबलर बैटरी ट्यूबलर बैटरी तो ट्यूबलर बैटरी की कीमत आज लगवाग 12.25 की लगवाग है तो मैं यहां पर 13000 रुपे ली चलता हूं और इसके बाद भूर्त नमबर पर आता है इनवर्टर आपको लेना है प्यूर शाइन बेब इनवर्टर लेना है आप किसी भी कंपनी का लिमिनियस या लिपफास्ट किसी भी कंपनी का ले सकते हैं तो मैं यहां पर 6000 रुपे का इनवर्टर लेके चलता हूं आपको 5000-4000 में भी मिल सकता है तो मैं यहां पर राउंड भेगर में 6000 रुपे लेके चलता हूं और फिप्त नमबर पर आती हैं DC वायर DC वायर तो DC वायर लगभग आपका आजाएगा 2000 रुपे का DC वायर हो जाएगा और 6 नमबर पर आता है आपका DC MC वी तो यह लगभग 1000 रुपे का हो जाएगा और इसके वाद 7 नमबर पर आजाएगा या अधर खर्चा अधर खर्चा भी कुछ क्राइच होते हैं उसमें तो बूम मैं मान के चलता हूं 2000 रुपे तो इतना सारा टोटल जब देखते हैं कि कितना आता है तो इस सारा टोटल में मबायर से करके आपको दखाता हूं केल्कुलेटर से तो आप देख सकते हैं 17000 प्लस 5000 प्लस 13000 प्लस 6000 प्लस 2000 प्लस 1000 प्लस 2000 टोटल हुआ इहाँ पर आपका 46000 यानि कि आपका पूरा पूरा पीचार साजार रुपे में आप एक कंप्लीट शोलर सिस्टम लगा सकते हैं और अपने घर को ग्रेड फ्री कर सकते हैं आप बिजली के बिलों से बिलकुल मुक्त हो सकते हैं और अपने घर का पूरा का पूरा सिस्टम, पूरा का पूरा लोड सोलर से चला सकते हैं मैं पिछले एक साल से अपने घर का पूरा का पूरा लोड सोलर से चलाता हूं और उसी के वेसपर मैंने इतने सारे एक्रिकमेंट लगा करके अपने घर को grade free कर लिया है तो आप भी अपने घर को या office को grade free कर सकते हैं अगर आपको एजानकारी अच्छी लगी है तो आप अपने दोस्तों के साथ share किजिए और इसी पर का एक informative वीडियो पाने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरू कीजिए अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप लाइक और अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी अगर पुरा लगा है या जो भी आपको कहीं भी कोई समस्या है तो आप डिसलाइक भी कह सकते हैं और कोई भी अगर आपको सुझाओ या समस्या है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं धन्यवाद दोस्ते